सरकार से हटते ही लोगों को bihar में जंगल राज दिखाई देने लगा और उसके पहले मंगल राज था। और यही बेचैनी बढ़ी हुई है BJP वाले लोग को, इसलिए अनर्गल बात बोलने की आदत हो गई है। ये आरएसएस और BJP के लोग हैं, ये नगपुरिया लोग हैं और नागपुरिया लोग अंग्रेजों का दलाल हुआ करता था और बिना सत्ता के वो रह नहीं सकते हैं। बेचैनी में कहीं ना कहीं कुछ तरह का बयान देते रहे हैं, उनकी आदत रही है, वो अपने आदत से बाज आए, नहीं तो मानसिक आरोग्यशाला में हम भर्ती कराने का उपाय करेंगे।
bihar में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद भारतीय जनता पार्टी लगातार bihar सरकार के मंत्रियों पर हमलावर है। बता दें आपको कि कल सुशील कुमार मोदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सुरेंद्र यादव, जो bihar सरकार में सहकारिता मंत्री हैं, उनके ऊपर हमला किया है। बात करते हैं आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता bhai virendra हैं हमारे साथ, उनसे कि आखिरकार लगातार इस तरीके के आरोप लग रहे हैं, आपके जो मंत्री हैं, आपके कोट-, राजद कोटे से जो मंत्री बने हैं, उन पर लगातार आरोप लग रहे हैं।
असल में जो लोग भी वक्तव्य दे रहे हैं और हमारे मंत्रियों पर आरोप लगा रहे हैं, कहीं ना कहीं मानसिक संतुलन वो खो बैठे हैं लोग, और इन लोगों को सरकार में रहने की आदत लगी रही है। सरकार से हटते ही इन लोगों को bihar में जंगल राज दिखाई देने लगा और उसके पहले मंगल राज था। इसलिए मैं उन नेताओं को मैं ये कहता हूँ कि मनेर के बगल में कोइलवर है, केवल सोन टपना है और मानसिक आरोग्यशाला वहीं पे है। मैं चाहूँगा कि अगर इसी तरह का अनर्गल बयान देते रहेंगे तो उन लोगों को सलाह देंगे, उनके परिवार के लोगों को, पार्टी के लोगों को, कि उन लोगों को वही आरोग्यशाला में भर्ती करा दे ताकि तरीके से बोल सकें ये लोग।
जब प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं नीतीश कुमार, लगातार आपके नेता भी कह रहे हैं और तेज प्रताप यादव ने भी इस बात को कहा है, लेकिन बीजेपी कह रही है कि नरहन्नी जो है, नरहन्नी से नाखून काटा जा सकता है, पेड़ और गाछ वृक्ष नहीं काटा जा सकता।
ये उनका ये है, ये लोग डरे और सहमे हुए हैं। bihar जब अंगड़ाई लेता है और समाजवादी जब एक मंच पर होते हैं तो देश में राजनीति करने वाले की बेचैनी बढ़ जाती है और यही बेचैनी बढ़ी हुई है BJP वाले लोग को, इसलिए अनर्गल बात बोलने की आदत हो गई है। और 24 को में तय है कि मोदी को जाना है और नया भारत का स्थापना होगा। क्योंकि ये आरएसएस और BJP के लोग हैं, ये नगपुरिया लोग हैं और नागपुरिया लोग अंग्रेजों का दलाल हुआ करता था और अंग्रेजों का दलाल, अंग्रेज भगाओ भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा गांधी जी ने लगाया था 1942 में, 9 अगस्त 1942 में, और 9 अगस्त 2022 में महागठबंधन एक हुआ है। हम लोगों ने कहा है कि अंग्रेज को तो भगा दिया, अब रंगरेज रूपी जो उनके दलाल हैं उनको भी 24 में भगाने का काम करेंगे।
सवाल ये भी है कि अब BJP के लोग फिर से नीतीश कुमार को ऑफर देने लगे हैं।
अब ऑफर देना चूंकि रहा ना कि उन लोगों को सत्ता में रहने की आदत है और बिना सत्ता के वो रह नहीं सकते हैं, बेचैनी में कहीं ना कहीं कुछ तरह का बयान देते रहे, उनकी आदत रही है, वो अपने आदत से बाज आए, नहीं तो मानसिक आरोग्यशाला में हम भर्ती कराने का उपाय कर दे देंगे।
IT, ED, CBI की जो बात आप लोग कर रहे हैं कि हम लोग नहीं डरते हैं, तो डरना भी नहीं चाहिए, भाजपा कर रही है, लेकिन फिर क्यों अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं आप लोग?
नहीं नहीं, अनर्गल प्रलाप कभी हम नहीं करते हैं। बेवजह किसी को परेशान करना इनकी नियति रही है और हमेशा हमारे लोगों पर, हमारे नेता पर आरोप लगाते रहे, कहीं कुछ मिला भी नहीं। और हमेशा उसी दिन क्यों, जिस दिन सरकार बन रही थी उसी दिन क्यों, सवाल ये उठता है कि कहीं ना कहीं विश्वास मत प्राप्त कर रहे हैं एक तरफ, और दूसरे तरफ हमारे लोगों को आप हड़काने का, डराने का प्रयास कर रहे हैं। bihar है, bihar से ही सारी चीज़ें शुरू होती है, चाहे वो देश की आज़ादी हो, चाहे 24 में हटाने की बात है। bihar अंगड़ाई ले लिया है और bihar देश की गद्दी को बेदखल करेगी जो अनर्गल बात बोलने वाले लोग हैं।
चलिए बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता bhai virendra। कई सवाल थे जो हमने इनसे लिए हैं। बड़े news4nation के साथ नमस्कार।